Hello students, welcome back. So आज हम डिस्कस करने वाले हैं gly gly synthesis और gly ala synthesis के बारे में। सो, ये इक्वेशन जो है इसका gly ala synthesis का वो नेक्स्ट आपको पता लगेगा। पहले हम डिस्कस करेंगे gly gly synthesis का इक्वेशन को। पहले तो इक्वेशन को अच्छे से जानना पड़ेगा। इसके इक्वेशन को लिखने के लिए N H two single bond C H two single bond C O O H plus H N H जो है एन एच टू को लिख सकते हैं हम, फिर single bond C H two C O O H और वो एच और एच जो है वो एलिमिनेट होगा। क्यों एलिमिनेट होगा मैं आपको फिर डिस्कस करूँगी। उसके बाद जो है पहले ये सॉल्व कर लेंगे। सॉल्व करने के लिए जो है बहुत आसान है। फिर हम यहाँ लिखेंगे N H two C H two single bond C O eliminate होने के बाद उसे दो इक्वेशन को मिलाना पड़ेगा। C O N H single bond C H two single bond C O H आएगा, प्लस जो है एच टू वो आएगा, लेकिन मैं यहाँ लिखना मेंशन करना भूल चुकी हूँ। तो जो बॉन्ड फॉर्म होता है C O N H C H two single bond C O N H और सी एच टू के बीच में उसे पेप्टाइड बॉन्ड कहते हैं। तो वो एच ग्रुप जो है माइनस में रहता है और एच ग्रुप एच जो है हाइड्रोजन वो प्लस में रहता है। अपोजिट जो है प्लस माइनस अट्रैक्ट होने के बाद जो है वो वाटर मॉलिक्यूल बन जाता है, फिर वो वाटर जो है रिमूव हो जाता है। तो इसलिए इसे एलिमिनेशन क्यों, ये एलिमिनेट क्यों हुआ है, एलिमिनेशन क्यों हुआ है, इसका रीज़न बस यही है। उसके बाद जो है gly ala synthesis के बारे में अगर हम बात करें तो इसका इक्वेशन है N H two C H single bond C H two single bond C O O H, फिर प्लस एन एच टू का हम फिर ऐसे ही लिखेंगे that is H N H, फिर हम लिखेंगे यहाँ सी सिंगल बॉन्ड एच ऊपर में, फिर सिंगल बॉन्ड नीचे सी एच थ्री, फिर हम लिखेंगे सिंगल बॉन्ड सी ओ वाई। इस इक्वेशन को सॉल्व करना है तो फिर से यहाँ वैसे ही एलिमिनेशन होगा वाटर, फिर हमें इक्वेशन सॉल्व करना है तो यहाँ आएगा N H two single bond C H two single bond C O N H single bond C H C H three single bond C O H. ये बॉन्ड को हम क्या कहेंगे, पेप्टाइड बॉन्ड।